नमस्कार दोस्तों मेरा नाम सोरोवर आपको बोलतों स्वागते हैं कि अपने यूट्यूब चैनल टेक्स वह रुपे दोस्तों आज कूडियों में आपको बताने बाला हूँ कि आपने MI के फोन में MI के एकाउंट को कैसे करियोट का सकते हैं जहां फिर existing MI के अकाउंट को कैसे एड़ कर सकते हैं तो चल्ड़ी बिना के देख करते हैं मरी आज को डिलिए दोस्तों जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि हम यहां पर अपने MI के इंटरफेस में आ चुके हैं यहां से MI के अकाउंट को करियेट करने के लिए जहां फिर existing अकाउंट को लोगिन करने के लिए simply आपको अपनी settings को ओपन कर लेना है Settings को ओपन कर लेने के बाद आपको simply स्क्रोल डाउन करना है यहां पर bottom में आपको MI account का option मिल जाएगा जिस पर आपको simply click कर देना है MI account पर click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा जहां पर आपकी device में existing SIM का number show होगा आपको जहां से sign up पर simply click कर देना है लेकिन अगर आपके पास existing MI account है जहां फिर आप email के साथ MI account को create करना चाते हैं तो आपको another account पर click कर देना है यहां पर क्योंकि मैं phone number के साथ अपना MI account create कर रहा हूँ इसलिए sign up पर click करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा यह interface email account के साथ sign up करने पर भी same ही होगा अगर आप जहां पर चाहें तो find my device को own कर सकते हैं नहीं तो आपको simply continue पर click कर देना है इसके बाद आपको जहां पर ok पर click कर देना है और अपने MI account पर एक password set करना है सेट पर click करने के बाद थोड़ी processing होगी आपको इसका wait कर लेना है इसके बाद next page पर आपको sync को on करके continue पर click कर देना है जिसके बाद आप जहां पर देख सकते हैं कि हमने अपनी MI device में MI का account successfully create कर लिया है तो दोस्तों मारे आज की वीडियो में इतना आशा करता है आज को आपको अपको चलागा वीडियो चलागा वीडियो को लाइक जिरूट करते हैं जासे याज शेक करें साथ साथ चैनल के रेचाप को सब्सक्राइब करते हैं